बड़े बड़े रिकॉर्ड्स। जी हाँ दोस्तों, लो स्कोरिंग मैच में भी चार बड़े बड़े रिकॉर्ड्स बन गए हैं। आप सबको पता ही होगा कि ipl में आज का मैच था Rajasthan Royals versus Punjab Kings के बीच, जहां पर राजस्थान रॉयल्स ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया, जो कि काफ़ी गलत साबित हुआ। riyan parag 34 गेंदों में 48 और आर अश्विन 19 गेंदों में 28, इनके अलावा कोई भी बल्लेबाज कुछ खास नहीं कर पाया और राजस्थान रॉयल्स की पूरी टीम 20 ओवर में 9 विकेट खोकर 144 रन ही बना पाई। जिसके बाद यहाँ पर पंजाब किंग्स को भी शुरुआत में कुछ झटके लगने के बाद उनके कप्तान sam curran के 41 गेंदों में 63 रनों के वजह से ये मैच उन्होंने काफ़ी जल्द ख़त्म कर दिया। जी हाँ दोस्तों, सिर्फ अठारह पॉइंट, अ, दो ओवर में ही इस मैच को उन्होंने ख़त्म कर दिया और मैच जीत लिया। इस मैच में भी अच्छे अच्छे रिकॉर्ड्स बने हैं दोस्तों, चार बड़े रिकॉर्ड्स है। सबसे पहले रिकॉर्ड्स की अगर बात करें तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि ऐसा पहली बार हो रहा है कि कोलकाता नाइट राइडर्स अपनी फर्स्ट पोजीशन पे पॉइंट टेबल में उन्होंने ipl को फिनिश किया है। जी हाँ दोस्तों, अभी वो फर्स्ट पोजीशन पे है और अब उनको फर्स्ट पोजीशन से मतलब नीचे लाना थोड़ा मुश्किल ही है और वो ऐसा पहली बार ही कर पाई है। दूसरे रिकॉर्ड की बात करें तो 50 plus score and 2, uh, plus wickets in I an IPL match as a captain. As a captain एक ही मैच में 50 से ज़्यादा रन और 2 या उससे ज़्यादा विकेटें लेने का कारनामा काफ़ी कम कप्तानों ने किया है, जिसमें सबसे पहला नाम आता है और सबसे ज़्यादा मतलब उन्होंने रन बनाए हैं वो है one and only Sourav Ganguly. Sourav Ganguly Kolkata Knight Riders के कप्तान थे। उन्होंने 91 रनों की पारी भी खेली थी और 25 रन देकर 2 विकेटें भी ली थी डेक्कन चार्जर्स के खिलाफ हैदराबाद 2008 में। उसके बाद युवराज सिंह का नाम दो बार आता है, लेकिन अलग-अलग टीमों की तरफ से। युवराज सिंह ने पहली बार ये कारनामा किया था, 50 रन भी बनाए थे, 22 रन देकर 3 विकेटें भी ली थी पंजाब किंग्स की तरफ से आरसीबी के खिलाफ डरबन 2009 में। उसके बाद युवराज सिंह ने ही, अ, पुणे, अ, वॉरियर्स की तरफ से ये कारनामा किया था, 29 रन देकर 4 विकेटें भी ली थी और 66 रन not out भी बनाए थे, अ, मुंबई की, अ, डीसी के खिलाफ मुंबई के डीवाई पाटिल के स्टेडियम पर 2011 में। बात करें जेपी ड्यूमिनी की तो ये भी दिल्ली के कप्तान थे दोस्तों और उन्होंने 54 रन भी बनाए थे और 17 रन देकर 4 विकेटें भी ली थी एसआरएच के खिलाफ, सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ विशाखापट्टनम 2015 में। और अब इस पंक्ति में आ गए हैं sam curran, जिन्होंने आज अपनी टीम के लिए तिरसठ not out run भी बनाए और 24 रन देकर 2 विकेटें भी ली गुवाहाटी 2024 में।
अगली अगर रिकॉर्ड की बात करें तो ashutosh sharma, आप सबको पता है इस साल काफ़ी अच्छे चमके हैं, जिन्होंने avesh khan के खिलाफ अगर इनका रिकॉर्ड देखें तो सिर्फ 13 गेंदें खेली है और 32 रन बनाए और एक बार भी आउट नहीं हुए और 246 से भी ज़्यादा का स्ट्राइक रेट इनका रहा है, जिसमें उनका सिर्फ एक चौका है लेकिन छक्के 3 शामिल है। बात करें अगले रिकॉर्ड की तो most consecutive defeat for RR in IPL. IPL में राजस्थान रॉयल्स के लिए लगातार सबसे ज़्यादा मैचें हारने का रिकॉर्ड साल 2009-10 में हुआ था, जब वो 5 लगातार मैचेस हारे थे। और उसके बाद 2011, 2012, 2020, 2018-19 और 2024 मतलब इस साल लगातार 4-4 मैचेस हारने का नंबर 2 का रिकॉर्ड उनके नाम हो गया है। साथ ही साथ आपको बता दूं, इनका आखिरी मैच कोलकाता के खिलाफ है, मतलब वो भी जीत पाना थोड़ा मुश्किल है। अगर वो भी हार जाते तो वो सबसे ज़्यादा लगातार मैचेस हारने का जो पहला नंबर का उनका रिकॉर्ड है 2009-10 का, उसकी बराबरी कर लेंगे। तो क्या आप सबको क्या लगता है कि कोलकाता के खिलाफ राजस्थान रॉयल्स जीत सकती है? क्या कोलकाता उन्हें हराने में कामयाब होगी? इन, इस सवाल का जवाब कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर दीजिए। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। और वीडियो थोड़ा भी पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिए। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।